नमस्ते मेरा सबको, मेरा नाम देव है और आज मैं आप से कुछ बाते करने आयों तो बेसिकली आज जो मैं कविता मैंने लिखी है वो है नम्बनेस के उपर मतलब जब आप किसी के साथ होते हो और जब वो आपको छोड़के चला जाता है तो कुछ यार ने उसकी एक आदत रह जाती है और जब आप दूसरे लोगों पे मूव अन करने लगते हो या अपनी लाइफ में मूव अन करने लगते हो आपके अंदर डर रहता है कि यार अभी मेरे दिल मेरा दिल दुखाया या अभी वो अकेला रहने की आदत नहीं है तो वो डर जो है उसको एक्सप्रेस करने के लिए मैंने कविता लिखिया तो उससे पहले एक छोटा सा शेर लिखा था वो बोलना चाहूँगा तो इजाजत हो अगर एक समय था जब हमारी आंखो को नम देखकर जैसे तुमारी खुशिया ही उड़ जाती थी वैसे तो अब हम नही रोते इस दुनिया के लिए पर कभी गलती से मेरा तकिया पलट के मत देखना उसके बाद में लोग चले जाते ना तो यार हमारे पास उनकी यादे रह जाती हैं बाते रह जाती हैं तो उसके लिए एक और चीज लिखी है कि रोते हुए हसना सीख गए है खुश मिसाज चैरा भी अब हम बना लेते हैं और आज भी कोई हमसे आके पूछ लेना कि वो कहा है तो अपने हाथ अपने सीने पे लगा लेते हैं तो अब कविता की ओर बढ़ते हैं तो कविता में आप बार बार लाइन सुनेंगी जिसका जो है कुछ भी महसूस करने से घबर आते हैं तो वही कि इमोशन है मेरा कि जब यार किसी की यार आती है तो डर लगता है आगे मूव ओन करने में तो वो नमनेस को एक्सप्रेस करते हैं मैंने बोला है कुछ भी महसूस करने से घबर आते हैं कुछ भी महसूस करने से घबर आते हैं दर्द से हम छुप जाते हैं और अगर प्यार अगर होने भी लगे तो आखे बंद कर उनकी कमिया खुद को गिनाते हैं दिमाग अपने दोडाते हैं जो बाते शायद हैं ही नहीं उन्हें अपने मन से बनाते हैं शायद हम कुछ भी महसूस करने से घबराते हैं उनकी नादानिया देखकर जैसे हम मन ही मन मुस्कुराते हैं उनके बारे में कोई पूछ ले तो हम ही गालिब बन जाते हैं पर उनके खयालों में जो मधोश हुए तो पानी छिड़क खुद को जगाते हैं शायद हम कुछ भी महसूस करने से घबराते हैं फोन उनका आ जाये तो ना जाने क्यों चल जाते हैं वो कुछ भी पूछ ले तो मना करने से घबराते हैं और बाते जो रात को देर तक चली अब होता ना चैटे चल नहीं है तो बाते जो रात को देर तक चली तो बहाने मार कर सोजाते हैं शायद हम कुछ भी महसूस करने से गवर आते हैं अब यहर उन्हें थोड़ी पता है कि तुम अभी रिकवर कर रहे हैं जो भी कर रहे हैं तो वो तो अपनी शरारते फ्लर्टिंग रिटिंग चलती रहती हैं तो उसके लिए है कि अलग-अलग एप्स पे वो हमें मैसेज करके साथ आते हैं जो उनकी स्टोरी अप्लोड हुई तो हम स्क्रीन शॉट लेने से ना रुक पाते हैं पर ना जाने क्यों ना जाने क्यों इसके बावजूद भी हम तो वो स्नैप चैट की ब्लैंक स्ट्रीक्स तक ही सी में तो रह जाते हैं शायद हम कुछ भी महसूस करने से घबराते हैं तो अब ऐसा होता ना कि क्लास बगएरा कॉलेज में तो हम जाते नहीं तो उसके उपर है कि कॉलेज में कैंटीन में जो उनका बैठने का दिल करे तो हम भी लेक्चर मिस कर जाते हैं सोसाइटी के उन ब्रेक्स में तो हम सिर्फ इने ही फोन मिलाते हैं पर अगर कहीं घूमने जाने का दिल करे तो अपने कामों का बोजा इन्हें गिनाते हैं शायद हम कुछ भी महसूस करने से गवराते हैं तो ऐसा हो रहे न कि आप मुवन करना चाह रहे हो आप चाहते हो कि याँ ठीक है अब और भी लोग है जिन्दकी में मैं आगे बढ़ू बढ़ू बढ़ कहीं न कहीं वो जंग है वो डर और दिल को ना वापिस ना वो दर्थ वो जंग है तो उसके उपार में लिखाए कि अपनी मर्जी भूल कर इनके मन पसंद रेस्टराओं पे हम जाते हैं अपनी मर्जी भूल कर इनके मन पसंद रेस्टराओं पे जाते हैं इनकी संग्दीदा डिश भी हम मंगाते हैं और उनके होटों से खाने का तिनका भी हम हटाते हैं पर पेट भर कर खाने के बाद भी न अब वो तो लगी हुई है अपने एफेट्स करने में तो गुड नाइट भी उनका आता है और सुबा गुड मॉर्निंग से हमें जगाते हैं गुड नाइट भी उनका आता है और सुबा फिर गुड मॉर्निंग से हमें जगाते हैं कितने नादान है, कितने नादान है, डबल टेक्स्ट करने से भी नी शर्माते हैं, बेज जग अपनी बाते हमें बताते हैं, अब यह आखरी शेर है तो ध्यान से सुनियेगा कि, वो बेज जग अपनी बाते हमें बताते हैं, हम उन्हें सुनना तो चाते हैं, हम उन्हें सुनन से कतराते हैं शायद हम कुछ भी महसूस करने से घबराते हैं